आइए हम आपको Human body के बारे में बताते हैं। Human body जो हमारा शरीर है, ह्यूमन समझ रहे होंगे, जो हम लोग हैं वो ह्यूमन कहलाते हैं, मेल फीमेल, स्त्री पुरुष, हैं, मैन वोमेन, ये सब Human body में आते हैं। तो हमारी बॉडी के बारे में आपको बता रहे हैं, उसको ध्यान से सुनिए और समझिए, और उसके बाद मैं कुछ प्रश्न करूंगा जिनके जवाब भी आप लिखिए, है ना। तो आइए देखिए, हमारी बॉडी एक मशीन है और wonderful machine है। सारी मशीनें जो होती हैं, मशीनें होती हैं, वर्किंग होती है, लेकिन हमारा शरीर बहुत ही आश्चर्यचकित चकित कर देने वाली मशीन होती है। ये एक wonderful machine है हमारा शरीर, जिसमें बहुत सारे पार्ट होते हैं। ईच पार्ट है स्पेशल जॉब, हर पार्ट का एक काम है, जॉब है, काम है। कहते हैं कि हमें जॉब क्या करते हैं, जो काम हम करते हैं उसी को जॉब कहते हैं। तो हमारे शरीर में जो पार्ट होते हैं वो उनका एक स्पेशल, सबका एक काम होता है। आंखों का काम देखना, कानों का काम सुनना। तो हमारे शरीर में जितने भी पार्ट हैं उनका सबका अपना अपना एक वर्क होता है, उनका एक जॉब होता है, उसी को वो लोग करते हैं। फिर है बहुत सारी फीलिंग्स होती है। ये जो हम लोग के शरीर में जो पार्ट होते हैं उनका जो वर्क होता है उन्हीं से हम बहुत सारी चीजों का ज्ञान प्राप्त करते हैं। जैसे फीलिंग, महसूस करना, जैसे कुछ भी हम महसूस करते हैं, जाड़ा हो रहा है, जाड़े को महसूस करना, ठंडक, गर्मी, है ना, ये जो फीलिंग्स होती हैं ये हम स्किन के द्वारा, जो हमारा शरीर है उसके ऊपर जो खाल है उसके द्वारा हम ये सब एहसास करते हैं। और फील हो गया, टेस्ट भी लेते हैं। जैसे कुछ चीजें कड़वी होती हैं, कुछ मीठी होती हैं, ये टेस्ट की फीलिंग कहां से आती है? जीभ से। ये टंग जो है ये बताती है इसका टेस्ट कैसा है। मूव, चलना, ये हमारी बॉडी चलती है तो चलने का मूव, हिलना डुलना, हमारा शरीर मूविंग बॉडी है, ये थोड़ा हिलती डुलती रहती है, तो ये मूविंग जो होती है ये होता है। प्ले, हम खेल सकते हैं, ग्रो करते हैं, बढ़ते हैं, सांसें लेते हैं और रिप्रोड्यूस, और अपने ही जैसे और अगली संतानें भी हम लोग उत्पन्न करते हैं। इनके सब कार्य करने के लिए हमारे शरीर में बहुत सारे पार्ट होते हैं, उनके द्वारा ही ये सारे कार्य संपन्न होते हैं, होते रहते हैं। तो जिस प्रकार से एक घर, हाउस, ये हाउस काहे से बना होता है? ईंटों से। The house is made up of bricks. Bricks कहते हैं ईंटों को। ईंटों से, छोटी छोटी ईंटों से हमारा घर बना होता है। ठीक उसी तरह हमारा शरीर भी छोटी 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 कोशिकाओं, सेल्स से बना होता है। Cell, कोशिकाओं को cell कहते हैं। उन cell से मिलकर के ये हमारा शरीर बना होता है। आइए उसके बारे में भी बहुत सारी बातें बताते हैं। Cell बहुत छोटी इकाई है। Cell are the smallest unit of our body. हमारे शरीर का सबसे छोटी इकाई, smallest unit of our body, हमारे शरीर की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? सेल्स होती है, कोशिकाएं होती हैं। ये जब कोशिकाएं मिलती हैं, कई कोशिकाएं मिलकर के ग्रुप बना लेती हैं, तब उसे हम कहते हैं tissue, ऊतक। Tissue कहते हैं इंग्लिश में और हिंदी में उसे ऊतक कहते हैं। तो ये कैसे बनती हैं? A tissue is made up of many cells. बहुत सारी सेल से मिलकर के tissue बनता है। फिर उसके बाद क्या बनता है? आर्गन, अंग बनते हैं। जैसे an organ is made up of different tissue, बहुत सारे tissue से मिल करके organs बनते हैं। तो आर्गन से फिर क्या होता है? Organs से बनता है सिस्टम। बहुत सारी अंग तंत्र से मिलकर के, अंगों के द्वारा से खाना हम खाते हैं तो यहां से लेकर के नास तक पाचन क्रिया जो भी होती है उसमें सिर्फ एक पार्ट काम नहीं करता, एक सिस्टम होता है, एक नियम होता है, उसे बहुत सारे पार्ट काम करके उस खाने को हम लोग पचाते हैं और ये सिस्टम बन जाता है। और इन सब आर्गन सिस्टम से मिलकर के बनती है our body, मेरा शरीर। हमारा पूरा शरीर कैसे बनता है? एक ग्रुप है पूरा, उसी से बनता है। और सिस्टम भी होता है, सिस्टम भी अलग अलग है। जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम, मतलब खाने को पचाने वाला पूरा सिस्टम क्या होता है, रक्त खून को पूरा पूरे शरीर में परिवहन तंत्र जो होता है वो उसका अलग होता है सिस्टम। तो एक पार्ट दूसरे में इंटरफेयर भी नहीं करता है, बस सपोर्ट करता है। तो हमारे शरीर में बहुत सारे अंग तंत्र होते हैं, बहुत सारे टिश्यूज होते हैं, वो सब cell से बने होते हैं और हमारा शरीर बिल्कुल चलता फिरता बिल्कुल living things बन जाता है। तो ये हमारी बॉडी है। इसके अब सारे सिस्टम के बारे में हम अगले वीडियो में बताएंगे। तब तक आप इसको देखिए, समझिए और मैंने क्या-क्या बताया इसको देखने के बाद सोचिए, उसकी लिस्ट तैयार कीजिए कि मैंने इस दो मिनट के वीडियो में आपको क्या-क्या बताया है, क्या आपको कुछ भी याद है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और छोटे बच्चों के लिए बहुत महत्वपूर्ण चीजें मैं बता रहा हूं, उनके काम आएंगी। धन्यवाद।